हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, Study Smart SSC में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे ज्योमेट्री से पार्ट 15। पार्ट 14 में हमने देखे थे सर्कल से रिलेटेड पांच प्रॉब्लम्स को, उसी क्रम को मैं आगे बढ़ा रहा हूँ। आगे हम यहाँ पे देखेंगे पांच से आगे के क्वेश्चंस को। तो ध्यान से देखिएगा, आपके सर्कल से जो क्वेश्चंस आते हैं मैंने यहाँ पे सारे इंक्लूड किए हुए हैं। समझने का प्रयास करिएगा ताकि आप आसानी से इसकी प्रैक्टिस करके एग्जाम में भी क्वेश्चन आए तो कर पाएँ। चलिए लेते हैं बिना समय गवाए। पहला आपका क्वेश्चन क्या है, ये आपका सिक्स नंबर मैंने इसलिए रखा है क्योंकि पांच आपका पुराने थे, ठीक है, ताकि क्रम बना रहे। क्या है, the length of common chord of two circles of radii thirty centimetre and forty centimetre whose centre are fifty centimetre apart is. मतलब कह रहे हैं कि यहाँ पे आपको दो सर्कल दिए गए हैं, ठीक है, ये आपका पहला सर्कल है और दूसरा सर्कल इसको कट कर रहा है, ठीक है, इंटरसेक्ट कर रहा है, तभी कॉमन कॉर्ड निकलेगी। ये कॉमन कॉर्ड मान लीजिए यहाँ पे ये आपकी आ रही है, इनके सेंटर्स हो गई, ओ हो गया, ये आपका ओ डैश हो गया, इनके इनके इनको इनको हम कनेक्ट कर देते हैं। मान लीजिए यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है, चलिए कोई बात नहीं, यहीं पे मान लेते हैं सेंटर। ओ ओ डैश की दूरी कितनी है, पचास सेंटीमीटर है, ये आपको पता है। और क्या क्या पता है कि ये जो सर्कल्स हैं इनकी रेडियस कितनी है। मान, मतलब मैं अगर इस पॉइंट को यहाँ से ऐसे कनेक्ट कर दूं, इसको ए मान लूं, इसको मैं बी मान लूं, ये बीच वाला पॉइंट है, इसको एम मान लेता हूँ। तो ओ ए की दूरी कितनी दी गई है, तो ओ ए की दूरी आपकी दी गई है तीस सेंटीमीटर। अब आपको बताना क्या है कि इस कॉमन कॉर्ड की लंबाई कितनी होगी। अब ये जाहिर सी बात है कि 90 डिग्री का होगा, ये मैंने आपको पहले बता रखा है, ओके, कि कोई भी कॉर्ड हो अगर उसके केंद्र से हम लंब डालें उस पर तो वो क्या होता है, 90 डिग्री पे ही होता है। और साथ ही साथ ये क्या होता है, इसको बराबर भागों में कट करता है, मतलब ए एम बराबर में एम बी ऐसा होगा। तो मतलब आप ए एम की वैल्यू अगर निकाल लीजिए तो एम बी की वैल्यू आप आसानी से निकाल लेंगे। तो ए एम की वैल्यू आप कैसे निकाल सकते हैं, देखिए पाइथागोरस थ्योरम लगाइए, लेकिन यहाँ पे आपको ओ ओ डैश की वैल्यू पचास सेंटीमीटर पता है, ओ एम की या एम ओ डैश की वैल्यू नहीं पता है। अगर ये पता होती तो आप पाइथागोरस थ्योरम लगा के आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि ये तो पता है आपको तीस सेंटीमीटर, ये पता है कि ये चालीस सेंटीमीटर है, आसानी से आप निकाल लेते। तो है नहीं पता तो हम क्या करते हैं, हम मान लेते हैं ओ एम की वैल्यू कितनी है, एक्स सेंटीमीटर की होगी, ये एक्स होगा, तो ये वाला कितना हो जाएगा, एम ओ डैश कितना हो जाएगा, पचास माइनस में एक्स। अब देखिए थोड़ा सा डायरेक्ट काम करने जा रहे हैं क्या, कि हमको पता है कि अगर ये त्रिभुज हम लेते हैं, एक त्रिभुज आपका लेते हैं ए एम ओ और दूसरा त्रिभुज लेते हैं ए एम ओ डैश, इसमें आपका ए एम दोनों में कॉमन है, तो पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो उसमें भी आपका ए एम जो होगा, मतलब लंब जो होगा वो कॉमन होगा, बस विकर्ण और ये हाइपोटेन्यूज और ये आपका जो बेस है ये बदलता रहेगा। तो हम क्या करेंगे, जब ए एम कॉमन है मतलब दोनों में रहेगा तो उसकी वैल्यू क्या होगी, आपस में बराबर होगी, जैसा हमने पिछले क्वेश्चन में किया था पार्ट में, वैसे हम डायरेक्ट कर देंगे कि हम इसका स्क्वायर करें और उसको एक्स स्क्वायर में से इसको घटा देंगे, इसी तरह चालीस का स्क्वायर करें उसमें से पचास माइनस एक्स स्क्वायर को घटा के सामने सामने लिख लेते हैं, एक स्टेप हम यहाँ पे बचा लेंगे अपना।
तो क्या करेंगे हम यहाँ पे, 30 का स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर बराबर में 40 का स्क्वायर माइनस में 50 माइनस एक्स का स्क्वायर, ठीक है। जिन लोगों को नहीं समझ में आ रहा है क्या हो रहा है, पाइथागोरस थ्योरम हम लगाएंगे दोनों त्रिभुजों में, तो ए एम आपका कॉमन निकलेगा, इसलिए और सारी वैल्यूज को हमने बराबर कर दिया क्योंकि वो तो बराबर होगा ही होगा। अब एक इक्वेशन है, एक अननोन है, आसानी से आ जाएगा। 30 का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, 900, ये तो माइनस एक्स स्क्वायर ही रहेगा। 440 का स्क्वायर कितना होगा, 1600, माइनस में रहेगा तो अब सब खुल जाएगा। ये क्या होगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ये क्या कितना हो जाएगा, 2500 माइनस में एक्स स्क्वायर और प्लस में क्या हो जाएगा, hundred x. Okay, two A B होगा तो हंड्रेड एक्स हो जाएगा। प्लस क्यों आया, क्योंकि बाहर यहाँ पे माइनस था, माइनस माइनस प्लस हो गया। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया। अब 2500 में से आप 1600 को घटा देंगे तो कितना बचेगा, माइनस में 900 बचेगा। माइनस में 900 आपका इधर आएगा, जुड़ जाएगा 900 में से, तो हंड्रेड एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1800 प्लस में दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 18 आ गई। ओके, एक्स की वैल्यू आपको पता चल गई कितनी है, 18। अब हमको x की वैल्यू 18 चलिए, x is not your answer, ध्यान रखिएगा। ये x की वैल्यू एम ओ डैश की वैल्यू आपको पता चल गई 18। अब आपको अगर ए एम की वैल्यू निकालनी है तो आप पाइथागोरस थ्योरम या यहाँ पे x की वैल्यू आप रख दीजिए, ए एम की वैल्यू आपको मिल जाएगी। मतलब 900 में से 18 का स्क्वायर कितना होगा, 324, इसको आप घटा लीजिए। 10 में से आपका 4 जाएगा कितना बचेगा, 6 बचेगा। 9 में से 2 जाएगा कितना बचेगा, 7 बचेगा, और 8 में से 3 जाएगा 5 बचेगा। तो अंडर रूट 576 के क्या होता है, 24। ओके, 24 का स्क्वायर होता है। तो ए एम की वैल्यू निकली है, ये भी आपका आंसर नहीं है। आपका आंसर क्या होगा, ए बी का वैल्यू आपको निकालनी है, ए एम की वैल्यू केवल निकली 24, उसका डबल कर दीजिए तो ए बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 24 गुणे में 2, मतलब कितना, 48 centimetre. This is your answer. Okay, ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो ऐसे आपको करना है और ध्यान रखिएगा आपको एग्जाम में जैसे ऑप्शंस मिलते हैं, 18 सेंटीमीटर भी एक ऑप्शन मिल जाएगा, 24 सेंटीमीटर भी एक ऑप्शन मिलेगा। थोड़ा सा भी जल्दीबाजी की और आप अपने लक्ष्य से भटक गए कि आपको निकालना क्या है, तो इन सारी चीज़ों पे आप क्लिक करके आ जाएंगे और क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो ध्यान से रखिएगा कि क्या आपको निकालना है और क्या चीज़ यहाँ पे निकल रही है। ओके, मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। सातवां क्वेश्चन लेते हैं, क्या है, two circles of same radius, कि कह रहे हैं दो सर्कल्स हैं जिनका सेम रेडियस कितना है, 5 centimetre, intersect each other at A and B. वही वाला काम है कि यहाँ पे हम दो सर्कल ले लेते हैं, एक आपका ये सर्कल हो गया और दूसरा आपका ये सर्कल हो गया, दोनों एक दूसरे को ए बी पे कट कर रहे हैं, ये ए और ये बी, ये आपका बन गया, और दोनों क्या है, सेम रेडियस के हैं। मतलब यहाँ पे अगर मैं केंद्र मान लूँ, इसका केंद्र मान लीजिए यहाँ पे है ओ डैश, ठीक है, ओ ओ डैश, तो इनके बीच की दूरी कितनी है, 5, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है आपकी, 5 सेंटीमीटर ही है।
थोड़ा सा ड्राइंग वगैरह मेरी इतनी अच्छी नहीं है तो उसको इग्नोर करिएगा, क्वेश्चन समझिएगा। कहें कि if A B equal to eight centimetre, A B की लंबाई दे दी गई कितनी, आठ सेंटीमीटर है, ठीक है। मान लीजिए कट करने वाला पॉइंट हम एम मान रहे हैं तो एम मान लेते हैं, तो ए बी की लंबाई आठ सेंटीमीटर, तो ए एम की लंबाई कितनी हो जाएगी, चार सेंटीमीटर हो जाएगी। हमको पता है आधा करना है तभी पाइथागोरस थ्योरम इसमें लगनी है। पूछा क्या है, the distance between the centre is, centre के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी। अब ए एम की वैल्यू आपको चार पता चल गई, ये पता है कितनी है, पाँच है, तो आप ओ एम की वैल्यू निकाल लीजिए। ओ एम की वैल्यू कैसे निकालेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। प-, क्या होगा, प-, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और माइनस कर देंगे चार का स्क्वायर कितना, सोलह। ओ एम स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ओ एम स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी नौ, तो ओ एम की वैल्यू कितनी आएगी, तो ओ एम की वैल्यू आ जाएगी तीन। ओके, अब ये पता है आपको कि इनके जो रेडियस है वो सेम है, इधर भी पाँच और इधर चार है, तो ये भी कितना होगा, सेम ही होगा, तो वो भी कितना आ जाएगा तीन। तो पूरा ओ ओ डैश की वैल्यू कितनी आ गई, तीन प्लस में तीन कितना आ जाएगा, छः सेंटीमीटर। इनके बीच की डिस्टेंस आपको पता चल जाती है। ओके, तो जब आपके सेम रेडियस के दो सर्कल्स कट करते हैं तो थोड़ा आसान हो जाता है। कैसे करना है मैंने आपको निकाल के बता दिया। तो उसके आधार पे आपके दो थ्योरम्स हैं वो मैं डिस्कस कर देता हूँ। थ्योरम नंबर वन क्या कहती है कि अगर दोनों सर्किल आपके सेम रेडियस के हैं, मान लीजिए ये सर्किल वन है, ये सर्किल टू है और दोनों की रेडियस सेम है और दोनों एक दूसरे के केंद्र से यहाँ से गुजर रहे हैं, सेंटर से दोनों के पास हो रहे हैं, तो ऐसे केस में एक तो ये होता है कि मान लीजिए ओ है, ये ओ डैश है, ठीक है, ये ओ डैश है, ये आपका कॉमन कॉर्ड जो निकल के आती है, ए हो गया, ये बी हो गया। तो ऐसे केस में एक तो ये होता है कि अगर इनके आप सारे कॉर्नर्स को आप मिला दीजिए तो ये जो आपका बीच में त्रिभुज बना है ये क्या होता है, इक्विलेटरल होता है, मतलब बराबर होता है। मतलब O A is equal to O dash A is equal to O O dash, ये सब तीनों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। लेकिन कब, जब दोनों के रेडियस सेम हो। यहाँ पे ध्यान रखिएगा कंडीशन क्या है, रेडियस are की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी दोनों के लिए, और ये दोनों एक दूसरे के केंद्र से या सेंटर से पास हो रहे होंगे तो। ओके, दूसरा यहाँ पे क्या होता है कि अगर ऐसा होता है तो आप ए बी की वैल्यू डायरेक्ट निकाल सकते हैं। यहाँ से ए बी की वैल्यू केवल आपको रखनी है तो क्या निकाल सकते हैं, रूट थ्री गुणे में आर. आर का मतलब क्या, रेडियस। ये आप बस रखिए, आपको डायरेक्ट पता चल जाएगा कि ये जो कॉमन कॉर्ड है इसकी लंबाई कितनी होती है। ये आया कहाँ से है, ये आपका आएगा ए बी की लंबाई कितनी होगी, दो गुणे में। देखिए यहाँ से ए से हम चलेंगे यहाँ तक जाएंगे, हमको पता है मान लीजिए ए एम है, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए अभी। तो आपको पता है कि ए एम और एम बी इनकी वैल्यू आपस में बराबर होगी, ये हम अभी से पढ़ते आ रहे हैं। मतलब क्या, ए एम की वैल्यू आप निकाल लीजिए और उसी का दो गुना कर दीजिए। तो इसीलिए हमने यहाँ पे क्या लिखा था, दो गुणे में क्या, ऑल्टीट्यूड ऑफ ट्रायंगल, या ऐसे कह सकते हैं कि हाइट ऑफ ट्रायंगल जो भी है, मतलब ए एम की वैल्यू। अब ये ट्रायंगल आपका कौन सा है, समबाहु त्रिभुज है, तो इसकी हाइट कितनी होती है, इसकी हाइट होती है कितनी, रूट थ्री बाई में टू इंटू में आर। तो टू से टू कट जाएगा, बचे क्या, रूट थ्री इंटू में आर। तो ये आप आउटकम याद रखिएगा, कहाँ से आए ये भी मैंने आपको बता दिया।
दूसरी थ्योरम क्या है इससे रिलेटेड ये देख लीजिए कि मान लीजिए कोई दो अनइक्वल सर्कल्स हैं, एक सर्किल ये है, दूसरा सर्किल ऐसा है, अनइक्वल रेडियस है, रेडियस सेम नहीं है। यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि इनकी रेडियस सेम नहीं है, ठीक है। तो ऐसे केस में होता क्या है कि एक आपका जो एक सर्किल है वो मान लीजिए दूसरे सर्किल के केंद्र से होकर गुजरता है। मान लीजिए ओ है और ये कितना है, यहाँ पे आपका ओ डैश है, ये एक दूसरे केंद्र, ये केवल एक सर्किल एक के केंद्र से होकर गुजरता है। तो ऐसे केस में क्या आपका रूल होता है, एक यहाँ पे आउटकम निकल के आता है कि ओ ओ डैश मतलब दोनों के केंद्र के बीच की दूरी अगर आपको निकालनी हो तो उसका एक सीधा सा फॉर्मूला होता है। अगर ओ ओ डैश को मैं डी मान लूँ तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, D square is equal to R one square plus में are to square. बस ये आप रख दीजिए, आ जाएगा। मतलब इनके इनके बीच की दूरी डी स्क्वायर और ये आपका ये कनेक्ट होगा यहाँ से आपका आर वन और ये यहाँ से होगा तो are to होगा। तो R one plus R two का स्क्वायर करके जोड़ दीजिए, आपको डी स्क्वायर की वैल्यू पता चल गई, अंडर रूट निकाले डी की वैल्यू आ जाती है। तो ये जो दो थ्योरम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको बताना, तो मैंने यहाँ पे बताया। चलिए अब आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। चलिए आठवां क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Two circles touches each other internally, दो सर्कल्स हैं जो एक दूसरे को अंदर से टच करते हैं। Their radii are two centimetre and three centimetre, कह रहे हैं कि उनके रेडियाई क्या है, दो सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर। तो हम सर्कल्स कुछ ड्रॉ कर लेते हैं। एक मैं सर्कल बनाता हूँ, ये आपका मान लीजिए हैं बड़ा वाला सर्कल है, इसके अंदर ही आपका क्या होगा, छोटा सर्कल होगा जिसकी रेडियस कितनी है, दो सेंटीमीटर है। अब आपको यहाँ पे केंद्रों को बनाने में थोड़ा ध्यान रखना होगा। मैं इसका केंद्र अगर मान लेता हूँ ओ है, तो आपको पता है कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी होगी, दो सेंटीमीटर होगी, और पूरा डायमीटर कितने का होगा आपका, चार सेंटीमीटर का होगा। इसका मतलब क्या होगा कि जो तीन सेंटीमीटर रेडियस वाला जो आपका वृत्त है या सर्कल है वो उसका केंद्र कहाँ पे होगा, इसके अंदर ही लाई करेगा। तभी अगर इसके बाहर आप लाई कराएंगे इसका मतलब क्या है, उसका केंद्र, उसका जो रेडियस होगा चार सेंटीमीटर से बड़ा होगा। क्यों? क्योंकि ये आपका डायमीटर यहाँ तक चार सेंटीमीटर का है। तो मान लेते हैं कि उसका केंद्र यहाँ पे है ओ डैश, ठीक है, बड़े वाले का केंद्र ओ डैश पे है। आगे पढ़िए क्या है, the biggest chord of the greater circle which is outside the inner circle is of length. कह रहे हैं कि जो ग्रेटेस्ट सर्किल होगी, ग्रेटर सर्किल की, बड़े वाले सर्किल की ग्रेटेस्ट कॉर्ड कौन सी होगी। वैसे तो अगर कोई भी आपका सर्कल होता है उसकी ग्रेटेस्ट कॉर्ड क्या होती है, उसकी डायमीटर या व्यास जिसको कहते हैं हिंदी में, जो केंद्र से होकर गुजरता है। लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन और क्या रखी है कि वो आपके आउटसाइड होना चाहिए इनर सर्कल का। तो अगर हम यहाँ पे ऐसे खींचते तो ये इनर सर्कल के अंदर ही आ जाता, क्योंकि ओ डैश तो अंदर ही है इनर सर्कल के। तो हमको यहाँ पे इससे टच करता हुआ कोई एक कॉर्ड ऐसे खींचनी होगी जो इसको टच करते हुए ऐसे जाती है, क्योंकि उससे बड़ा और कुछ होगा नहीं, और जितना आप इससे दूर हटते जाएंगे उतना ही छोटा होता जाएगा। तो ग्रेटेस्ट कॉर्ड आपको निकालनी है, मतलब अब इसको अगर मैं ए ले लूँ, ये जो पॉइंट यहाँ पे टच करा है एम ले लूँ और ये क्या ले लूँ बी, तो हमको ए बी की वैल्यू फाइंड करनी है। कैसे फाइंड करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। सबसे बड़ी बात इसमें क्या थी, सबसे बड़ी बात थी इनके केंद्रों को यहाँ पे ड्रॉ करने की। ये अगर आपने सही से ड्रॉ नहीं किया आगे क्वेश्चन आप नहीं कर पाएंगे, कर भी पाएंगे तो क्या होगा, गलत होगा। ओके, तो हमको ए एम की वैल्यू निकालनी है, हम कैसे निकाल सकते हैं। देखिए अगर मैं ए को ओ डैश से कनेक्ट कर देता हूं तो ये तो पता चल जाएगा कि O A dash O dash A की वैल्यू कितनी होगी, तीन सेंटीमीटर, क्योंकि ये क्या हो जाएगी, इसकी रेडियस हो जाएगी। ए एम की वैल्यू तो हमको निकालनी है, लेकिन एम ओ डैश की वैल्यू अगर हम निकाल लें तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी। तो एम ओ डैश की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, कैसे, देखिए आपको पता ही है इसका क्या है, केंद्र है, ठीक है। ये ओ डैश क्या है, इसका केंद्र है, किसका, बड़े वाले का। तो यहां से लेकर के पूरा इस पॉइंट तक मान लेता हूं ये P है, तो O डैश P की वैल्यू कितनी होगी, तीन सेंटीमीटर होगी, इतनी बात आपको पता है। और ओ एम की वैल्यू कितनी होगी, तो ओ एम की वैल्यू होगी आपकी दो सेंटीमीटर, क्योंकि वो छोटे वाले सर्किल की त्रिज्या है। ओके, तो इसका मतलब क्या होगा, ओ ओ डैश के बीच की वैल्यू कितनी होगी, एक सेंटीमीटर। इतनी बात तो समझ में आती है। ये पूरा ओ डैश पी कितना है, तीन सेंटीमीटर। ओ पी अगर मान लूँ कितना है, दो सेंटीमीटर, तो दो प्लस एक तभी तो तीन होगा। तो यहाँ पे आप देखिए ओ ओ डैश की वैल्यू अगर एक है तो ओ डैश एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये भी आ जाएगी एक। ओके, तो ओ डैश एम की वैल्यू या एम ओ डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक सेंटीमीटर आ गई। अब ये पता है तीन है, ये पता है एक है, ए एम की वैल्यू निकाल लीजिए, आसान होगा। कैसे, ए एम स्क्वायर कितना होगा, तीन का स्क्वायर माइनस में एक का स्क्वायर कितना आ जाएगा, नौ माइनस में एक या फिर कह लें आठ, इसको अंडर रूट करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू रूट में टू सेंटीमीटर। लेकिन ध्यान रखिए ए एम की वैल्यू आई है, आपको ए बी की वैल्यू निकालनी है, तो इसको आप दो से और गुणा कर दीजिए तो ए बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर रूट में टू सेंटीमीटर, ये आएगी ए बी की वैल्यू। यही होगा आपका क्या आंसर होगा, ठीक है। तो ऐसे करना था आपको, थोड़ा सा ध्यान रखना था यहाँ पे केंद्रों के बीच की दूरी को, बाकी और कुछ था नहीं, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको एक बार और देखिएगा अगर समझ में ना आया हो तो। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Two circles touch each other externally, अभी इंटरनली टच कर रहे थे, अब क्या है, एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। The distance between their centre is seven centimetre, if radius of one circle is four centimetre then the radius of other circle is. कि दो सर्कल हम यहाँ पे बना लेते हैं, एक सर्कल आपका कुछ इस तरीके से है, दूसरा सर्कल इसको टच कर रहा है एक्सटर्नली, यहाँ पे इंटरसेक्ट नहीं, ये टच कर रहा है, ठीक है। कह रहे हैं कि दोनों के बीच के सेंटर की दूरी मान लीजिए ओ है, ये कितना है, ओ डैश है, दोनों के सेंटर के बीच की दूरी आपको दे दिया गया है सात सेंटीमीटर है। ओ ओ डैश कितना है, सात सेंटीमीटर। और अगर यहाँ से मैं इसको कनेक्ट करूँ या ये जो पॉइंट है जहाँ पे टच करें इसे मैं एम समझ लूँ, तो ओ एम की वैल्यू कितनी है, तो ओ एम की वैल्यू दी गई है चार सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपसे पूछ रहे हैं कि जो रेडियस होगा दूसरे सर्किल का वो कितना होगा, कितना बड़ा होगा। तो ये तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन खैर सी जी एल टीयर वन दो हज़ार तेरह में पूछा गया था इसलिए लिया है कि जब ओ ओ डैश की वैल्यू आपकी सात सेंटीमीटर है, ओ एम की वैल्यू अगर चार सेंटीमीटर है तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, तीन सेंटीमीटर होगी। इसमें तो कुछ करना ही नहीं था, बच्चों वाला सवाल था, ठीक है। लेकिन देख लीजिए इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं तो आसानी से आप कर सकते हैं इनको।
चलिए टेंथ क्वेश्चन पढ़ते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, देखिएगा क्या है। A square A B C D is inscribed in a circle of unit radius. ये आपका Circle यहाँ पे बना हुआ है, देखिए ये यूनिट रेडियस का है, मतलब इसकी रेडियस कितनी है, एक यूनिट है। इसके अंदर एक ए बी सी डी, इसको लेबलिंग में कर देता हूँ, ए बी ये क्या है, सी ये क्या है, डी, ये ए बी सी डी आपका क्या है, स्क्वायर है। Semi circles are described on each side as a diameter. कह रहे हैं कि इसके जो रेडी, ये ए बी सी डी जो आपका स्क्वायर है, इसको आपका डायमीटर मान करके सेमी सर्कल्स आपके डिस्क्राइब किए गए हैं हर एक आपके भुजा पे या हर एक साइड पे। तो ऐसे हम बना सकते हैं, मान लीजिए आपका सेमी सर्कल हो गया इस तरीके से, एक सेमी सर्कल इस तरीके से, एक सेमी सर्कल आपका इस तरीके से, और एक सेमी सर्कल आपका इस तरीके से आपका हर एक साइड पे है। The area of region bounded by four semi circles and circle. अब आपको उस एरिया को बताना है जो सेमी सर्कल और Circle के बाउंड में है, मतलब ये जो अंदर वाला एरिया है ये आपको बताना है इस सबको, मतलब चारों को मिला करके कितना होगा। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि जो ए बी सी डी आपका वर्ग है, ये आपका इसका क्षेत्रफल कितना है, इसकी भुजा की लंबाई कितनी है, सारी चीज़ें। तो अगर ऐसे देखना है आपको तो देखिए, अगर मैं ए को और सी ऐसे कनेक्ट करता हूं तो क्या होता है, आपको ये पता चल जाएगा कि ये इसके क्या है, केंद्र से होकर के जाएगा, और यही इसका क्या होगा, आपका डायमीटर होगा। रेडियस तो आपको पता है कि ओ सी की वैल्यू कितनी होगी, एक यूनिट होगी। यूनिट you नहीं लिख रहा हूँ वरना भ्रम से आप चौदह ना पढ़ लीजिए। तो आपको ये पता चल जाएगा कि ए सी की लंबाई कितनी होगी, ए सी की लंबाई कितनी होगी, अगर ये एक होगा, ये एक होगा तो ए सी की लंबाई दो हो जाएगी, ठीक है, दो यूनिट हो जाएगी ए सी की लंबाई। हमको किसी एक भुजा की लंबाई अगर स्क्वायर में निकालनी है तो कैसे निकाल सकते हैं, या तो आप पाइथागोरस थ्योरम लगाइए 90 डिग्री होगा तो आप इसको x मान लीजिए तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। तो आपको पता क्या होगा कि ए सी स्क्वायर बराबर में एक्स स्क्वायर प्लस में x square, x square x square two x square, और ए सी की वैल्यू कितनी है दो, तो दो का स्क्वायर कितना चार, दो दूनी में चार, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, स्क्वायर लगेगा रूट टू यूनिट। यहाँ से आप निकाल सकते हैं ऐसे। अगर आपको पता है कि डायमीटर या यहाँ पे जो इस समय आपका हाइपोटेन्यूज है या कह लीजिए आपका जो विकर्ण है वो आपका वर्ग का क्या होता है, उसका और भुजा के बीच में संबंध क्या होता है, अगर ये आपको पता है तो आप आसानी से निकाल सकते हैं। आपको पता है कि कोई भी आपका यहाँ पे विकर्ण जो होता है वर्ग का, वो क्या होता है, जो भी उसकी भुजा होगी साइड रूट टू, ठीक है, ये आपका होता है ए इंटू में रूट टू, ये इसका क्या होता है, फॉर्मूला होता है। तो आप यहाँ से आसानी से निकाल सकते थे कि मान लेते हैं ए रूट टू की वैल्यू कितनी पता चल गई, ए सी की वैल्यू टू पता चल गई, तो ए की वैल्यू कितनी होगी रूट टू, इसको रूट टू टाइम्स कट कर देगा तो रूट टू निकल आएगा। टोटल बात यह है कि हमको ये पता चल गया कि ए बी की लंबाई कितनी है, रूट टू यूनिट, सेंटीमीटर नहीं यूनिट है, ठीक है।
अब इससे हमको निकलेगा क्या, ये हमको समझने वाली बात होगी। अब ए बी की लंबाई जब हमको पता चल गई तो हम इस वर्ग का या स्क्वायर का हम क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। कैसे, ए बी का स्क्वायर कर दीजिए, मतलब इसका आपका कितना जाएगा कि वर्ग ए बी सी डी, इसका क्षेत्रफल कितना होगा, टू यूनिट का होगा। रूट टू का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, टू यूनिट। साथ ही साथ हम ये जो सेमी सर्कल्स हैं इनका हम निकाल लें क्षेत्रफल, चारों का टोटल कितना होगा। देखिए सर्कल का एरिया कितना होता है, pi r square, semi circle है इसलिए इसका एरिया कितना होगा, पाई आर स्क्वायर बटे में दो, लेकिन ये चार सेमी सर्कल्स हैं इसलिए चार का हम गुणा कर लेते हैं। कितना हो जाएगा कैलकुलेट करिए, चार, देखिए दो बार इसे कट कर देगा, दो ही बचेगा, दो गुणे में पाई आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, देखिए आर क्या है यहाँ पे, आर हमने देखा था कि आर की वैल्यू कितनी आई थी, सेमी सर्कल को जब लेके चलेंगे तो जो सी डी या ए बी जो भुजा है वही आर का काम करेगा यहाँ पे, तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो ए बी की वैल्यू कितनी है, रूट टू है, तो आर की वैल्यू निकालनी होगी तो रूट टू बटे में टू करना होगा, इसका मतलब क्या वन अपॉन में रूट टू आ जाएगी वैल्यू, कट करेगा तो, तो आर स्क्वायर है तो ये कितना आ जाएगा, एक बटे में दो, स्क्वायर करेंगे रूट हट जाएगा, कितना आ गया पाई, मतलब जो सेमी सर्कल्स हैं उनका एरिया कितना निकल के आ गया, पाई आ गया। अब हमको बीच वाला एरिया निकालना है तो कैसे करेंगे, एक बार मैं आपको अपने हाथों से बना के दिखाता हूँ कैसे। मान लेते हैं ये क्या है आपका वर्ग है, ठीक है, ये वर्ग है, इसके हर एक साइड को डायमीटर मान करके ये सेमी सर्कल्स खींचे गए हैं। ओके, तो हमने अभी तक क्या निकाला, हमने वर्ग का क्षेत्रफल निकाल लिया और चारों सेमी सर्कल्स का क्षेत्रफल निकाल लिया। दोनों को अगर हम जोड़ दें तो क्या आ जाएगा, टू प्लस पाई, मतलब अभी ये पूरे आच्छादित जो भी क्षेत्र है इस पूरे का हमको क्षेत्रफल मिल जाएगा। लेकिन हमको क्या चाहिए, इसके बीच का क्षेत्रफल चाहिए, मतलब ये वाला पार्ट हमको घटाना है। तो कैसे घटा सकते हैं कि ये आपका क्या है, सर्कल है, अगर हम पूरे सर्कल का एरिया निकाल करके इसमें से घटा दें तो ये पूरा पार्ट आपका घट जाएगा, केवल कितना बचेगा, बाहर बाहर वाला ही बचेगा। तो हम सर्कल का एरिया निकाल सकते हैं, बहुत आसान है। रेडियस पता है क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है क्षेत्रफल, पाई आर स्क्वायर, आर की वैल्यू कितनी है, एक यूनिट है, रखेंगे कितना आ जाएगा, पाई आ जाएगा। तो two plus pi minus pi करेंगे कितना है, पाई से पाई कट गया, कितना आ गया, दो यूनिट इसका आ गया क्षेत्रफल, जो कि यहाँ पे पूछा गया है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, इंटरेस्टिंग था, इसलिए मैंने यहाँ पे डिस्कस किया आपके साथ ताकि आपको समझ में आ सके और पूरा क्लैरिटी एकदम बन सके कैसे इस तरह के क्वेश्चंस को करना है। तो ये आपके सामने मैंने पांच क्वेश्चंस और डिस्कस किए, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन लिए थे। एक क्वेश्चन उसमें फालतू सा था, उसको छोड़ करके अच्छे क्वेश्चंस थे। इनकी और प्रैक्टिस करिएगा आप अपने बुक वगैरह से, देखिएगा इस तरह के और क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। आपको सीजीएल को छोड़ करके और क्वेश्चंस आएंगे जो CHSL वगैरह में वो थोड़ा आसान होते हैं, लेकिन उन सब की प्रैक्टिस करिएगा ताकि आप बहुत अच्छे से तैयार हो जाए। तो वीडियो कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि मैं और वीडियोस आपके लिए बना सकूं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। प्रॉब्लम्स आसान है, करने का तरीका अगर आपको पता है तो उनको भी पता चल जाएगा और उनके लिए भी आसान हो जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी होती रहेगी। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.